आज आप लोगों से एक छोटी सी अपील है, वीडियो शुरू होने से पहले ही आज इसे शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ये एक दिक्कत है, एक प्रॉब्लम है सभी आइडल स्टूडेंट के लिए। जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम है और जो एग्ज़ाम देने वाले हैं शायद उनके लिए भी यही प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप सभी स्टूडेंट को पता है कि ATKT के एग्जामिनेशंस ऑलरेडी स्टार्टेड है। F Y B com, S Y B com, F I B A, S Y B A, F, उसके बाद, आ, जो भी कोर्सेज है, बी एस सी के कोर्सेज है, उनकी भी एग्जामिनेशंस ऑलरेडी स्टार्टेड है। अब सबसे बड़ा इशू क्या आ रहा है, मुझे आज दो इंपॉर्टेंट Mail मिले। पहला जो Mail मिला वो एक बच्चे की तरफ से मिला जिसने क्लियरली कहा कि सर आज मेरा ATKT के मैथ्स का पेपर था और मुझे किसी भी तरीके का यूजर नेम और पासवर्ड नहीं आया। मैंने 20 से 30 बार कॉल किया है सपोर्ट टीम के लिए, लेकिन मुझे वो सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं मिला मेरे यूजर आईडी एंड पासवर्ड से रिगार्डिंग। तो मेरा सवाल आइडॉल डिपार्टमेंट से होगा, जरूर होगा। लेकिन एक और Mail मुझे आया, वहां पर उन्होंने Mail में क्लियरली कहा कि सर मुझे एक छोटी सी क्वेरी थी कि मेरे गूगल फॉर्म में मैंने एक, एक रिस्पॉन्स गलत कर दिया था, तो मैं उसके रिगार्डिंग में कॉल कर रही थी। मुझे यहाँ पर 4 नंबर मुझे पता चला आपके वीडियो देखने के बाद, वीडियो में 4 नंबर थे, उन्होंने चारों नंबर के स्टेटस बताए। पहला number switch off, second number switch off, third number no busy during one two one और टू our, 2 घंटे से एक डेढ़ घंटे से वो लगातार बिजी था। और चौथे नंबर पर किसी ने कॉल उठाया लेकिन नोबडी is responded. ये 4 स्टेटस। तो मेरा आइडॉल से एक सिंपल सवाल है, सर आपने हेल्पलाइन नंबर बच्चों की मदद करने के लिए ही बनाई है ना, क्योंकि अगर आप बच्चों की मदद करने की बात कर रहे हैं तो इसमें आपको किस तरीके की हेल्प दिख रही है। बच्चा यहाँ पर कंटिन्यूसली आपको कॉल कर रहा है, यूजर आईडी पासवर्ड से रिलेटेड आप प्रॉब्लम को भी अगर सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे, बच्चों को सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहे अपने आंसर से, तो सर ऐसे हेल्पलाइन सेंटर का क्या काम। दूसरा, ये तो बात वो है जो कंटिन्यू एग्जाम चल रही है ATKT की। अगर ये बच्चों को ATKT लगती है ड्यू टू टेक्निकल रीजन, इसका जिम्मेदार कौन होगा? तो यहां पर मैं आइडॉल डिपार्टमेंट से दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि सर आप इनकी जिम्मेदारी लीजिए और उनको अश्योरिटी दीजिए कि हम यहां पर आपको सेकंड चांस देंगे। अगर आप सर सेकंड चांस देंगे तो इन बच्चों को थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा, वरना सवाल आपके लिए सेम होगा, जिम्मेदार कौन। दूसरी आपसे गुजारिश है कि जो हायर ऑफिशियल्स डायरेक्शंस देते हैं वो डायरेक्शंस ग्राउंड रियलिटी में एक्चुअली अप्लाई होता है या नहीं, इसकी चेक करने की जिम्मेदारी भी होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ट्रिमेंडस प्लान बनाया गया था आइडॉल डिपार्टमेंट की तरफ से regarding online examination, model question paper release करने के लिए ट्रिमेंडस वर्क, आपने अच्छा काम किया था, इसलिए मैं आपके काम को अप्रिशिएट कर रहा हूँ। लेकिन इस पर्टिकुलर पीरियड में आपने जो 2-3 दिनों में एग्जामिनेशन शुरू है उसमें आपने जो नॉन कॉपरेटिव दिखाया है, बच्चों के साथ आपने कॉपरेट नहीं किया, आप अपने आंसर से सेटिस्फाइड नहीं कर पाए बच्चों को, तो इस पे आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। सर अगर आप अच्छा काम करोगे तो आपको अप्रिसिएशन भी मिलेगा, और अगर IDOL डिपार्टमेंट कहीं गलत काम करता है तो इसे क्रिटिसिज्म भी मिलना चाहिए। ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। तो यहाँ पर मैं IDOL डिपार्टमेंट से गुजारिश करता हूँ कि मैं खुद पास्ट में IDOL का स्टूडेंट रह चुका हूँ, मेरी वाइफ ऑलरेडी IDOL के स्टूडेंट है, तो हम सारी ये प्रॉब्लम को फेस साल भर करते रहते हैं। और अगर किसी को अच्छा एक्सपीरियंस बुरा एक्सपीरियंस दोनों हो सकता है, लेकिन IDOL से मैं एक ही गुजारिश करता हूँ कि एज अ पेरेंट, क्योंकि हाँ आप बच्चों के पेरेंट ही हो, तो आपको Students को प्रॉपर गाइड कीजिए और जो बच्चों के Technical Support की वजह से पेपर छूट चुके हैं उन्हें एक सेकेंड चांस मिलना चाहिए और ये वो चांस डिजर्व भी करते हैं। तो इसी अपील के साथ मैं वीडियो एंड करता हूं और मैं आप बच्चों से गुजारिश करता हूं कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि ऑफिशियल्स को बात पता चले कि उनकी प्लानिंग तो बहुत अच्छी है लेकिन ग्राउंड रियलिटी पे कहीं ना कहीं एग्जीक्यूशन में चूक है, लूज पोल्स है, उसको जल्द से जल्द भरने की कोशिश वो करेंगे अगर ये वीडियो उन तक पहुंचता है तो। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी और IDOL डिपार्टमेंट ने आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चन बैंक ऑलरेडी रिलीज कर दिए, आप जाके उसका एडवांटेज ले सकते हैं। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो लाइक करो, दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। अगर एफर्ट को अप्रिशिएट करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके की अपडेट फ्यूचर में भी आती रहेगी। मिलता हूं मैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।